हर्म कर्म जीवन संसकार कैसा रहेगा आज आपका हाल क्या कहता है आपका राशिफल देखिए भारत आज के साथ आज का राशिफल मेश राशिफल प्रभाव शाली लोगों का सही योग आपके उत्सा को दोगुना कर देगा जो लोग काफी वक्त से आर्थिक तंगी से गुजर रहे थे उन्हें आज कहीं से धन टाप्त हो सकता है जिससे जीवन की कई परेशान्या दूर हो जाएंगी वावाहिक बंधन में बनने के लिए अच्छा समय है किसी छोटी मूटी बात को लेकर भी आपके प्रिये से आपकी नूग जोंख हो सकती है अगर आप खरिदारी करने जाएं तो जरूर से जादा जेब ठीली करने से बचें अगर आपके जीवन साथी का मन खिन है और चाहते हैं कि दिन अच्छे से गुजरे तो चुप्पी साथे रहें इस सब्ता के अंत में परिवार के साथ शॉपिंग पर जाना संभव लग रहा है लेकिन शॉपिंग जेब पर भारी भी बढ़ सकती है उपाए अपने प्रेमी या प्रेमी का को समय समय पर सफेद वस्तों गिफ्ट में देते रहें इससे प्रेम संबंधों में बढ़ोत्री होगी विश्राशी फल आज के दिन आप बिना जहंजट विश्राम कर सकेंगे अपनी मास पेशू को अराम देने के लिए तेल से मालिश करें ये बात भली भाती समझ लें कि दुख की घड़े में आपका संचित धन ही आपके काम आएगा इसलिए आज के दिन अपने धन का संचे करने का विचार बनाए परिवार के साथ सामाजिक गती विधियां सभी को खुश रखेंगी विवादित मुद्दो को उठाने से बचें अगर आप किसी विवाद में उलच जाएं तो तल्क टिपनी करने से बचें आपका जीवन साथी आपसे नाराज हो सकता है क्योंकि आप उनसे कोई बास साजा करना भूल गए थे तिन की शुरात में ही आज आपको कोई बुरी खबर मिल सकती है जिससे आपका पूरा दिन खराब हो सकता है आज अपने मन को काबू में रखनी की कोशिश करें उपाए अच्छी आर्थिक स्थिती के लिए मास मदीरा और तरनारी के संपर्ग से बचें मिठ्थुन राशी फल आपको काफी समय से चल रही बिमारी से छुटकारा मिल सकता है धन का आगमन आज आपको कई आर्थिक परिशानियों से दूर कर सकता है ऐसा कोई जिसके साथ आप रहते हैं आज आपके किसी काम की वज़ा से बहुत जंजलाहट महसूस करेंगे आपका प्रिये आज रोमेंटिक मूड में होंगे आज लोग आपकी वुपशंसा करेंगे जिसे आप हमेशा से सुनना चाहते थे कहते हैं किस तरियां शुक्र और पुरुश मंगल ग्रह के रहने वाले हैं लेकिन आज के दिन विवाहित शुक्र और मंगल एक दूसरे में घोल जाएंगे बहुत सारे मेमानों कि आप भगत आपका मूड खराब कर सकती है लेकिन अच्छी बात यह है कि आप कई पुराने दोस्तों से मिल सकते हैं उपाए अकेलेपन का हिसास बहुत अखरता है इससे मुक्ती पाने के लिए रिवडियां पानी में विसरचित करें करक राशी फल आप अपने सकारात्मक रवये और आत्मिश्वास की वज़र से आसपास के लोगों को प्रभावित करेंगे इस राशी के विवाहित जात्कों को आज ससरौाल पक्ष से धन्वाब होने की संभावना है जिन लोगों से आपकी मुलाकात कभी कभी होती है उनसे बातचीत और संपर्क करने के लिए अच्छा दिन है अपने प्रिये की पुरारी बातों को माफ करके आप अपनी जिंदगी में सुधार ला सकते है बुना किसी पूल सूचना के आज आपका कोई रिष्टेदार आपके घर पधा सकता है जिसकी वज़ा से आपका कीमती समय उनकी खातिरदारी में जाया हो सकता है आपको महसूस होगा कि शादी के वक्त किये गए सारे वादे सच्ची है आपका जीवन साती ही आपका हमदम है आज पानी की जीवन में क्या कीमत है इसके बारे में आप घर के छोटों को लक्चर दे सकते है उपाए विद्वाओं की मदद करने से स्वास्त अच्छा रहेगा सिंग राशिफल शरीर के किसी अंग में दर्ध होने की संभावना है किसी भी ऐसे काम से बचे जिसमें जादा शारिरिक महनत की ज़रत हो परियाप्त आराम भी करें धन का आगमन आज आज आपको कई आर्थिक परिशानियों से दूर कर सकता है एक बहतरी शाम के लिए रिष्टेदार दोस्त घर आ सकते हैं जरा संभल कर क्योंकि आपका प्रियरुमानी तोर पर आपको मक्खन लगा सकता है मैं तुम्हारे बगार इस दुनिया में नहीं रह सकता या नहीं रह सकती जिंदगी में चल रहे आप अधापी के बीच आज आपको अपने लिए परियाप्त समय मिलेगा और आप अपने पसंदीदा कामों को कर पाने में कामियाब हो पाएंगे आपका जीवन साथी बिना जाने कुछ ऐसा खास काम कर सकता है जिसे आप कभी भूला नहीं पाएंगे आपके परिजन अपने साथ आपको किसी जगा ले जाएंगे हाला की शुरुआत में आपकी कुछ खास देवचस्पी नहीं होगी लेकिन बाद में आप उस अनुभव का भरपोल लुप उठा सकेंगे उपाए धर्विस्थान के लिए धज़ा का दान करने से स्वास्थ अच्छा रहेगा कन्या राशिफल परेशानियों के बारे में सोचते रहने और तिलकातार करने की आपकी आदत आपके नैतिक ताने बाने को कमजोर कर सकती है कोई पुराना मित्र आज आप से आर्थिक मदद मांग सकता है और यदि आप उनकी आर्थिक मदद करते हैं तो आपके आर्थिक हालात थोड़े तंग हो सकते हैं एक खुशनना और बड़िया शाम के लिए आपका घर महमानों से भर सकता है आपकी उर्जा का इस्तर उचा रहेगा क्योंकि आपका प्रिये आपके लिए बहुत सारे खुशी की वज़ा सावित होगा अपनी खासियत और भविशे की योजनाओं पर फिर से सोचने का समय है ऐसा लगता है कि आपके जीवन साथी आज आपके उपर खास ध्यान देंगे सिहत के लिहास से दोड़ लगाना आपके लिए फाइदे मन रहेगा क्योंकि ये मुफ्त भी है और अच्छी एक्सरसाइज भी उपाय मास मदिरह का त्याग करने से हेल्थ अच्छा रहेगा तुला राशिफल मांसिक इस पश्टता के लिए भ्रम और निराशा से बचने की कोशिश करे होश्यारी से निवेश करें जिने आप चाहते हैं उनके साथ उपहारों का लेंदिन करने के लिए अच्छा दिन है आप महसूस करेंगे कि प्यार में बहुत गहराई है और आपका प्रिये आपको सदा बहुत प्यार करेगा आज कुछ ऐसा दिन है जब चीजे उस तरह नहीं होंगी जैसा आप चाहते हैं अपने जीवन साथी के साथ आज आप एक शांदार शाम गुजार सकते हैं बहतर भविशे की योजना बनाना कभी बुरा नहीं होता आज के दिन का अच्छा प्रियोग आप उज्वल भविशे की योजना बनाने के लिए कर सकते हैं उपाए हनुमान चालिसा का पाठ करना स्वास्त के लिए शुब रहेगा विश्चक राशिफल आज के दिन किये गए दान पुन्ने के काम आपको मानसिक शांती और सुकून देंगे आज आप अपने घर के वरिष्ट जनु से पैसे की बचट करने को लेकर कोई सलाह ले सकते हैं और सलाह को जिन्दगी में जगा भी दे सकते हैं नवजास इशू की खराब तब्यद परिशानी का सबब बन सकती है इस पर तुरंत ध्यान देने की जरुत है डॉक्टर से भली भाती सलाह ले क्योंकि जरा सिला परवाही बिमारी को बच से बचतर बना सकती है नए संबंधों के बनने की संभावना ठोस है लेकिन व्यक्तिगत और गोपनिय जानकारियों को उजागर करने से बचें आपका व्यक्तित्व ऐसा है कि जादा लोगों से मिलकर आप परिशान हो सकते हैं और फिर अपने लिए वक्त निकालने की कोशिश करने लग जाते हैं इस लिहाँ से आज के दिन आपके लिए बहुत उम्दा रहने वाला है आज आपको अपने लिए परियाप समय मिलेगा दिन वाकर रोमानी हैं बढ़िया खाने महक और खुशी के लिए आज आप अपने हंदम के साथ बहतरीन समय बिता सकते हैं शांती का वास आपके दिल में रहेगा और इसलिए आप घर में भी अच्छा माहौल बना पाने में खामियाब होंगे उपाए पारिवारिक सुक बढ़ाने के लिए शराब ना पियें क्योंकि सूर्य सात्विक्त रहे हैं और तामसिक वस्तुरू से चिर्ता है अलूर राशिफल आपको लंबे समय से महसूस होरे ठकान और तनाव से आराम मिलेगा इन परिशानियों से स्थाई निजात पाने के लिए जीवन शैली में बदला लाने का सही समय है आपके घर से जुरा निवेश फाइदे मंद रहेगा जब आप अकेला पर महसूस करें तो अपने परिवार की मदद लेजिए ये आपको अफसाद से बचाएगा साथ ही समझदारी भरा फैसला लेने में आपकी मदद करेगा शाम को प्रिये के साथ रोमेंटिक मुलाकात और साथ में कहीं लजीज खाना खाने के लिहाद से बढ़िया दिन है रात को अफस से घर आते वक्त आज आपको सावधानी से वाहन चलाना चाहिए नहीं तो दुल घटना हो सकती है और कई दिनों के लिए आप बिमार पर सकते हैं आपका जीवन साथी आपकी बहुत तारीफ करेगा और आप पर बहुत समय उठे लेगा आपके घर के लोगों को आज आपके साथ की जरुवत हो सकती है उनके साथ समय निकालने की कोशिश करे उपाए आज के दिन सफेच चंदन को अपने पास रखने से आपकी मानसिक शांती बने रहेगी मकर राशिफल अपनी खुश्यों को दूसरे के साथ साजह करना आपकी सिहत को बहतर करेगा लेकिन ख़वाल रखे कि इसे नजर अंदास करना बाद में भारी बढ़ सकता है आप उन योजनाओं में निवेश करने से पहले दो बास सोचे जो आज आपके सामने आई है ग्रह प्रवेश के लिए शुप दिन है अगर आप खुले दिल से अपनी बात रखे तो आपकी महबत आज आपके सामने प्यार के फरिष्टे के रूप में आएगी अपनी खासियत और भविशे की योजनाओं पर फिर से सोचनी का समय है एक बड़िया जीवन साथी के साथ जीवन वाकई अद्बत लगता है और आज आप इस बात का अनुभव कर सकते है वेक्ती पैसे के चक्कर में स्वास्त गवाता है फिर स्वास्त के लिए पैसा स्वास्त अमुले धरोहर हैं इसलिए आलस से त्याग कर अपनी शारिरिक सक्रियता को बढ़ाना फाइदे मन्द रहेगा उपाए आर्तिक स्थिती को मजबूत करने के लिए खाने से पहले पैर धोए यदि ऐसा संभव ना हो तो हमेशा जूते बाहर निकाले और उसके बाद ही भोजन करने के लिए बैठे कुम्भ राशिफल भरे पूरे और संतुष्ट जीवन के लिए अपनी मानसिक ध्रिंटा में व्रिधी कीजिए आज आपको अपने भाई या बहन की मदद से धन लाब होने की संभावना है कोई चुठी या इमेल पूरे परिवार के लिए अच्छी ख़बर लाएगी मस्ती मजा जीवन साती के साथ ये रोनानी दिन रहेगा आज आप बहुत कुछ करना चाहतें फिर मुम्किन है कि आज आप इन चीजों को बाद के लिए टाल दे तिन खत्म होने से पहले उठे और काम में लग जाए नहीं तो आपको महसूस होगा कि पूरा दिन बर बाद हो गया आज उन लोगों के लिए कुछ करें जो आपके लिए कुछ भी नहीं कर सकते किसी बिखारी या अपंग व्यक्ति को खाना खिलाए मीन राशी फल आज आपके पास खुद के लिए परियाप समय होगा तो मौके का फाइदा उठाए और अच्छी सिहत के लिए पैदल सेर पर जाए आज इस राशी के कुछ बेरोजगार लोगों को नौकरी मिल सकती है जिससे उनकी आर्थिक इस्तिती सुधरेगी कुछ लोगों के लिए जल्द ही शादी की शेहनाई बज सकती है जबकि दूसरे जिंदगी में नए रुमांस का अलुभव करेंगी आज के दिन खटनाई अच्छी तो होंगी लेकिन तनाभ भी देंगी जिसके चलते आप ठकान और दुवधा महसूस करेंगे मुम्किन है कि आपके माता पिता आपके जीवन साथी को लेकर कुछ शांदार आशिरवात दे जिसके चलते आपके ववाहिक जीवन में और निखार आएगा मुम्किन है कि किसी बहतरीन डेस्तरा में परिवारे अमित्रों के साथ भोजन की योजना बने हाँ खर्चा थोड़ा जादा हो सकता है उपाए बात्रूम या घर के कोनों में गमले में सफेद मार्बल के टुकड़े या दाने रखने से पारिवारे जीवन में खुशाली आएगी डिस्क्लेमर यहां दी गई जानकारी सामाने मानेताओं और जानकारियों पर आधारित है भारता जिसकी पुष्टी नहीं करता